हेलो दोस्तों, ऑनलाइन स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है। एंड गाइस, आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम जीके टॉप 50 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें आपको सभी सब्जेक्ट साइंस, ठीक है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटी सभी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पर मिल जाएंगे, जो सभी एग्जाम्स में आपको बहुत हेल्प करने वाला है। एंड I hope video आपको पसंद आए, इसको स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ओके गाइज, साथ ही साथ वीडियो की पीडीएफ के लिए एंड अदर स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एंड अगर लिंक से आप ज्वाइन नहीं हो पा रहे हैं तो directly online study point search करके आप ज्वाइन हो सकते हैं। And guys, railway special e book है for R B, N T P C and group D, जिसमें आपको seventy six hundred plus one liner questions मिलेंगे, science, static GK and current affair सिर्फ और सिर्फ फोर्टी नाइन रुपीज़ में अवेलेबल है। हर एग्जाम में आपको हेल्प करने वाली है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप इसे भी परचेस कर सकते हैं। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। रॉबर्ट ब्रूस फूटे जो थे वो क्या थे? तो इनके बारे में अगर मैं बात करूँ तो हिस्ट्री में हमें काफ़ी ज़्यादा इनका कंट्रीब्यूशन मिलता है। कई सारी साइट्स के जो हैं ये फाउंडर कहे जाते हैं, है ना। तो ये जो थे एक क्या थे, भूगर्भ वैज्ञानिक, साथ ही साथ पुरातात्विक, ठीक है, दोनों ही थे। तो डी जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए इसके अलावा देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लौह युग, ठीक है ना। तो हम बात करें स्टोन एज की, ठीक है। इसके बाद कांस्य और लौह युग जो है इनको त्रियुगीय विभाजन किया था, किसके द्वारा ये किया गया था? तो ये किया गया था थॉमसन के द्वारा। नाम याद रखिएगा, किसके द्वारा किया गया था? थॉमसन के द्वारा। तो देखिए डेनमार्क, ठीक है ना, डेनमार्क कहाँ पर है? यूरोप में है, कैपिटल इसकी कोपेनहेगन है। तो इस संग्रहालय में, ठीक है, 1818 और 1820 के आयोग की रिपोर्ट के अनुसार जो सामग्री के आधार पर से क्या है, हम बात करें पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुगीय विभाजन किसने किया था? तो क्रिश्चियन जर्गेनस थॉमसन ने, ठीक है। चलिए अगला देखेंगे हम। उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ कब से हुआ है? तो पशुपालन का प्रारंभ हम बात करें ये मिलता है हमें मध्य पाषाण काल से। कब से मिलता है? तो पशुपालन का प्रारंभ हमें मिलता है कब से? मध्य पाषाण काल से, यानी कि मिडिल पैलियोलिथिक एज से। ओके, तो मध्य काल के अंतिम चरण में पशुपालन के साक्ष्य में प्राप्त होते हैं। ऐसे पशुपालन के साक्ष्य भारत में आदमगढ़ तथा बागौर से मिले हैं, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। कहाँ से मिले हैं हम हमें? तो आदमगढ़ और बागौर, ये दोनों हमें नाम याद रखने हैं।
चलिए नेक्स्ट हम देखेंगे हिमालय की रचना समांतर वलय श्रेणियों से हुई है, जिसमें से प्राचीनतम श्रेणी है। तो सबसे प्राचीनतम जो है वो कौन सा है? बृहत हिमालय, या फिर इसे हम क्या बोलते हैं? ग्रेट हिमालय बोलते हैं। बेसिकली हिमालय में अगर हम देखें तो trans Himalaya, great Himalaya, lesser Himalaya और शिवालिक हिमालय। शिवालिक हिमालय जो है वो क्या है? सबसे ज़्यादा नया है इन सब में और सबसे ज़्यादा लोअर भी है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। हिमालय की सभी श्रेणियों का जो उत्खनन है, जो उत्थान है, वो कब हुआ है? टर्शरी काल के विभिन्न युगों में हुआ है, ठीक है। उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहा जाता है? तो इनको क्या कहा जाता है? भाबर कहा जाता है। उत्तर भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान क्या कहलाते हैं? भाबर कहलाते हैं, ठीक है। और उप हिमालय क्षेत्र के गिरिपथ क्षेत्र में पश्चिम में सिंधु से और पूर्व में तीस्ता के बीच का जो मैदान है उसे क्या कहते हैं? हम भाबर कहते हैं, ठीक है। हिमालय का पर्वत प्रदेश जो है कौन सा प्रदेश है? तो इसका सही आंसर होगा शिवालिक, जो कि मैंने आपको बताया। सबसे पहले हम देखेंगे ट्रांस, फिर आता है ग्रेटर, फिर आता है लेसर, लास्टली जो आता है वो कौन सा है? तो ये है शिवालिक, ठीक है। ये सबसे दक्षिणी श्रेणियाँ हैं और ये क्या है? हिमालय पर्वत का पदीय प्रदेश शिवालिक श्रेणी के दक्षिण भाग पर स्थित है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो देखिए, सर्वोच्च न्यायालय, संविधान, संसद या फिर धर्म, सुप्रीम कोर्ट, कॉन्स्टिट्यूशन, पार्लियामेंट या फिर रिलीजन, इन सब में से जो सुप्रीम है वो कौन सा है? तो देखिए, ऐसा नहीं है कि नाम में अगर सुप्रीम आ गया तो वो सुप्रीम हो गया। सबसे जो है सर्वोच्च क्या होता है? संविधान होता है, कॉन्स्टिट्यूशन होता है, ये याद रखना है, ठीक है। और यही राज व्यवस्था के स्वरूप और उद्देश्य का निर्धारण करता है, इतना हमें यहाँ से याद रखना है। भारत में न्यायिक पुनरीक्षण, जुडिशियल रिव्यू की जो संकल्पना है किस देश से ली गई है गाइस? तो ये कहाँ से ली गई है? ये ली गई है यूएसए से, संयुक्त राज्य अमेरिका से, ठीक है। अब इसका मतलब क्या होता है? तो इसका आशय क्या है कि सर्वोच्च न्यायालय विधानों एवं आदेशों का न्यायिक जो है वो क्या कर सकता है? पुनर्वलोकन कर सकता है, ठीक है, तथा उन विधानों एवं आदेशों को शून्य घोषित कर सकता है जो संविधान के प्रावधानों का उल्लंघन करते हैं, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय क्या कर रहा है? विधानों एवं आदेशों का न्यायिक पुनर्वलोकन कर रहा है, ठीक है ना। ये हमें याद रखना है। जो भी उल्लंघन करते हैं संविधान का, ऐसे प्रावधान जो संविधान का उल्लंघन कर रहे हैं उनको शून्य घोषित कर सकता है, ठीक है। भारतीय संविधान में राज्यों के संघ की संकल्पना को प्राप्त किया गया है। जो संघ की संकल्पना है वो कहाँ से ली गई है? तो ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका अधिनियम से, ये याद रखिएगा, कहाँ से? ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका अधिनियम से। तो भारतीय हमारा जो संविधान है उसका अनुच्छेद एक एक के अनुसार भारत क्या है? तो राज्यों का संघ है। कहाँ से लिया है? ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका अधिनियम से। अगला हम देखेंगे यूएनईपी, यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका जो मुख्यालय है वो नायरोबी में स्थित है। कहाँ पर है? नायरोबी में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो गाइज इसकी स्थापना हुई थी 1972 में। यहाँ से हमें क्या क्या पता चलता है? यूएनईपी का फुल फॉर्म सबसे पहले यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम, मुख्यालय कहाँ पर है? नायरोबी, कीनिया में है। और स्थापना कब हुई थी? 1972 यानी कि उन्नीस सौ बहत्तर में। ठीक है, अगला देखेंगे ईपीए। तो ईपीए की हम बात करें, इसका पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी। क्या नाम है? Environmental protection agency. Green peace international का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ग्रीन पीस इंटरनेशनल का जो मुख्यालय है वो एम्स्टर्डम में है। कहाँ पर है गाइस? एम्स्टर्डम में है। हम देख लेंगे ये क्या है? गैर सरकारी पर्यावरण संगठन है ग्रीन पीस इंटरनेशनल। इसका मुख्यालय नीदरलैंड्स के एम्स्टर्डम में है। बीजक के रचयिता कौन है? काफ़ी पूछा जाता है ये क्वेश्चन। तो बीजक के जो रचयिता हैं वो हैं कबीर। कौन है बीजक के रचयिता? कबीर हैं। ओके, इसके बाद यह कबीरपंथी संप्रदाय के अनुयायियों का मुख्य धार्मिक ग्रंथ है जिसमें कबीर के दोहों का संकलन है, ये याद रखना है। ठीक है, और जो आपने सुना होगा पणिका एक ट्राइब है, ठीक है, आदिवासी जनजाति होती है पणिका, जो स्वयं को क्या कहते हैं? कबीरपंथी। ठीक है, कबीरपंथी संप्रदाय। कबीर एवं धर्मदास के मध्य संवादों के संकलन का शीर्षक क्या है? तो सही आंसर है इसका अमर मूल। किस किस के बीच? कबीर एवं धर्मदास के मध्य जो संवाद है उसका संकलन जो है उसका शीर्षक क्या है? तो अमर मूल। ठीक है, सा-, सबद साखी रमैनी ये कबीर की रचनाएं हैं, परंतु धर्मदास के साथ कबीर के संवादों का जो संकलन है अमर मूल शीर्षक के अंतर्गत प्राप्त होता है। अगला देखेंगे मलुकदास एक संत कवि थे, कहाँ के थे? तो ये थे कड़ा के। ठीक है, मलुकदास कड़ा के संत कवि थे, ये याद रखना है हमको। भारतवर्ष में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो भारतवर्ष में अगर हम कहें ब्रिटिश, अ, जो है साम्राज्य का संस्थापक कहा जाता है लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव को। ठीक है, चलिए देखेंगे हम भारतवर्ष में साम-, जो ब्रिटिश साम्राज्य उसका संस्थापक रॉबर्ट क्लाइव को माना जाता है। प्लासी का युद्ध जो हुआ था, ठीक है, ये, अ, 57 होगा, 1957, 23 जून उन्नीस सौ सत्तावन में बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को पराजित कर पहली बार भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व की नींव यहाँ पर रखी गई थी। ठीक है, फिर इसके बाद 1964 में ही कौन सा होता है? तो यहाँ पर बक्सर का बैटल भी होता है। निम्नलिखित में से किसे स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा गया है? तो ये रॉबर्ट क्लाइव को ही कहा गया है। ठीक है, इसके अलावा, अ, यह विलियम पिट का कथन है कि ये क्या है? स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक है। ठीक है, प्लासी युद्ध मैदान कहाँ पर स्थित है? तो प्लासी युद्ध का मैदान पश्चिम बंगाल में स्थित है। कहाँ पर? जहाँ पर पलाश के फूल जो है काफ़ी ज़्यादा होते हैं, इस वजह से जगह का नाम क्या है? प्लासी है। ठीक है, पलासी वर्तमान नाम पलाशी का युद्ध का जो मैदान है पश्चिम बंगाल के नादिया जिले में भागीरथी नदी के किनारे पर है। निम्नलिखित में से किसने ये लिखा था कि भारत की मुक्ति महात्मा गांधी के नेतृत्व में नहीं होगी? तो ये किसने कहा था? ये ये जो कथन था किसका था? सुभाष चंद्र बोस, एस सी बोस, जिनके द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना भी की गई थी 1939 में। सुभाष चंद्र बोस ने अपनी पुस्तक द इंडियन स्ट्रगल में क्या कहा था कि महात्मा गांधी ने अपने देश को सेवा प्रदान की है तथा वे आगे भी ऐसी असाधारण सेवाएँ प्रदान करते रहेंगे, परंतु भारत की भारत की जो मुक्ति है वो महात्मा गांधी के नेतृत्व में नहीं होगी। प्रत्येक वस्तु प्रतीक्षा कर सकती है परंतु कृषि नहीं। ये जो हम बात करें कथन है तो उसका श्रेय किसे दिया जाता है? ये दिया जाता है हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को। प्रत्येक वस्तु प्रतीक्षा कर सकती है परंतु कृषि प्रतीक्षा नहीं कर सकती। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने स्वतंत्रता के पश्चात जो है ये कथन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, तो मानव शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी होती है वो होती है स्टेपिस, और ये कहाँ पर होती है? ये होती है ह्यूमन ईयर में। ठीक है, तीन तीन बोन होती हैं ह्यूमन जो ईयर है, तो टोटल ह्यूमन ईयर में बोन्स कितनी होती हैं? सिक्स होती हैं, ये भी याद रखना है। टोटल ह्यूमन फेस में जो हमारा हेड है टोटल कितनी होती है? ट्वेंटी एट से ट्वेंटी नाइन होती हैं। पूरी ह्यूमन बॉडी में टू ज़ीरो सिक्स होती हैं। मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी, तो सबसे लंबी हड्डी जो है वो फीमर होती है, जिसको थाई बोन भी कहा जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी मानव के पैर की हड्डी नहीं है? तो उनमें से कौन सी है जो मानव पैर की नहीं है? देखिए टीबिया, फैबुला और फीमर तीनों ही जो है मानव के पैर की हड्डी है, जबकि ह्यूमरस जो है मानव पैर की हड्डी नहीं है। ठीक है, ह्यूमरस कहाँ पाई जाती है? तो ह्यूमरस जो है पाई जाती है हमारी ऊपरी भुजा में। ठीक है, कहाँ पर पाई जाती है? ऊपरी भुजा में पाई जाती है। इसके बाद हम बात करें इनमें से जो है मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी है, ठीक है, मतलब किस प्रकार की होती हैं? खोखली होती हैं, सरंध्री होती हैं, ठोस होती हैं या कीलक होती हैं? सही आंसर है इसका सरंध्री होती हैं। ठीक है, टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो टीबिया नामक जो हड्डी है ये पाई जाती है गाइस कहाँ पर? तो ये पाई जाती है हमारे पैर में, यानी कि टांग में। टीबिया, फैबुला, ठीक है, याद रखिएगा। और जो टीबिया फैबुला पैर में होती हैं उसी प्रकार की हमारे हाथ में होती है, जिनको रेडियस और अल्ना कहा जाता है। मानव शरीर की किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो अभी मैंने आपको बताया जांघ की हड्डी सबसे लंबी होती है और उसका नाम भी हमें याद रखना है, क्या है नाम? फीमर। ठीक है, दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व हैं तो दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व कौन से हैं? कैल्शियम व फॉस्फोरस। ओके, सबसे ज़्यादा क्या मिलता है? तो कैल्शियम और फॉस्फोरस मिलता है। साथ ही साथ वृद्ध अवस्था में मनुष्य की हड्डियाँ क्यों कमज़ोर हो जाती हैं? तो देखिए, जिस वजह से हड्डियों का फॉर्मेशन हो रहा है, किस वजह से कैल्शियम और फॉस्फोरस, जब उसी की कमी होगी तो डेफिनेटली क्या होंगी? वीक होंगी बोन्स। तो सही आंसर क्या होगा? कैल्शियम की कमी की वजह से, है ना। नेक्स्ट देख लेंगे, निम्नलिखित नगरों में से किस एक के निकट पालिताना मंदिर स्थित है? तो ये कहाँ पर है? तो उसका सही आंसर है Bhavnagar, and Bhavnagar is in the Gujarat, ये हमको याद रखना है। प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर किसके हम बात करें, जिसके 56 तक्षित स्तंभ संगीतमय स्तर निकालते हैं, ठीक है, संगीतमय स्वर जो है निकालते हैं, ये कहाँ पर अवस्थित है? तो ये है गाइस हम्पी में। और हम्पी से आपको पता होना चाहिए ये कहाँ पर है, तुंगभद्रा नदी के किनारे, ठीक है। एंड ये क्या हुआ करती थी? विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करती थी। ओके, चलिए नेक्स्ट देखेंगे, कौन सा वृहद मंदिर के प्रारंभिक अभिकल्पना तथा निर्माण सूर्यवर्मन के राज्यकाल में हुआ है? तो ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो अंकोर वाट, कंबोडिया में जो अंकोर वाट टेम्पल है, जिसको सबसे बड़ा हिंदू मंदिर कहा जाता है, तो ये किसके समय पर बना है? सूर्यवर्मन, राजा सूर्यवर्मन, ठीक है। श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? तो पता होगा आपको, श्रवण बेलगोला जो है, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य जो थे, ये इन्होंने जैन धर्म अडॉप्ट कर लिया था, इसके बाद वो यहीं श्रवण बेलगोला ही चले गए थे। और जो गोमतेश्वर की मूर्ति है उसका निर्माण करवाया गया था चामुंड राय के द्वारा। किसके द्वारा? चामुंड राय के द्वारा। कौन सा बैंक कृषि एवं ग्रामीण वित्त की आवश्यकताओं तक सीमित है? तो कौन सा होने वाला है? देखिए आरबीआई जो है वो तो हमारा क्या है, तो ये हमारा सेंट्रल बैंक है इंडिया का, ठीक है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कब स्टैब्लिश हुआ था ये याद रखना है। तो कब स्टैब्लिश हुआ है ये? 1935, फर्स्ट अप्रैल 1935 में हुआ है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है इसका? मुंबई में है। पहले कहाँ पर था? कोलकाता में था। और शक्तिकांत दास क्या है इसके? गवर्नर हैं। बट इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा क्या होने वाला है ये? तो ये होने वाला है नाबार्ड, ठीक है, नेशनल एग्रीकल्चर बैंक, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें तो जो नाबार्ड है कब स्टैब्लिश हुआ है? 1982 में स्टैब्लिश हुआ है। कब स्टैब्लिश हुआ है गाइस? 1982 में स्टैब्लिश हुआ है। और ये बेसिकली फोकस्ड है किस पर? तो ग्रामीण वित्त और कृषि को लेकर के, तो ठीक है, ये हमें पता होना चाहिए। इसके अलावा आपसे ईयर भी पूछा जा सकता है, ठीक है, और क्या क्या पूछा जा सकता है आपसे, तो कब ये स्टैब्लिश हुआ, मुख्यालय कहाँ पर है, ठीक है। तो देखिए नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या है? National Bank for Agriculture and Rural Development. क्या? National Bank for Agriculture and Rural Development 1982 में ये स्टैब्लिश हुआ है। मुंबई में क्या है इसका हेडक्वार्टर है, और हर्ष कुमार भानवाला जो क्या है इसके चेयर पर्सन है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे इनमें से कौन सी समिति जो है वो बैंकिंग क्षेत्रों में सुधार से संबंधित है? तो ये है नरसिम्हन कमेटी, ठीक है, और ये दो बार बनी है, ये भी आपको याद रखना है। तो डायरेक्टली आपसे यही पूछा जाएगा कौन सी समिति बैंकिंग रिफॉर्म से रिलेटेड है, तो नरसिम्हन कमेटी है, दो बार ये बनी है, ठीक है। भारत में मौद्रिक नीति किसके द्वारा बनाई और लागू की जाती है? तो जो मॉनेटरी पॉलिसी है किसके द्वारा बनाई जाती है? भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के द्वारा जो है ये बनाई जाती है। भारत में विदेशी विनिमय संचय का रख रखाव किसके द्वारा किया जाता है? तो ये भी किसके द्वारा किया जाता है? हमारे राष्ट्रीय बैंक जो कि कौन सा है? भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। ओके, भारत में शुरू की गई स्वाभिमान योजना किससे संबंधित है? तो स्वाभिमान योजना की हम बात कर रहे हैं, किससे संबंधित है गाइस? जितनी भी इम्पोर्टेंट योजनाएँ हैं जो कि शुरू हैं इंडिया में, तो वो सभी लगभग लगभग हमको पता होनी चाहिए, ठीक है। ये कब शुरू हुई थी? तो ये शुरू हुई थी 2011 में स्वाभिमान योजना। और ये किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है ग्रामीण बैंकिंग से, ठीक है। 2011 में इसको शुरू किया गया था। फाइनेंशियल इंक्लूजन जो है ये क्या है, इसका सेक्टर है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा जो है ये चलाई गई थी। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में मुद्रास्फीति के प्राकलन का सबसे प्रचलित माप है? तो सही आंसर क्या होगा इसका? थोक मूल्य सूचकांक, ठीक है। थोक मूल्य सूचकांक जो है क्या है, भारत में मुद्रास्फीति के प्राकलन का सबसे प्रचलित माप है, ठीक है। उत्पत्ति की दृष्टि से निम्न पर्वत श्रेणियों में से सबसे नवीनतम कौन सी है? तो देखिए सबसे नवीनतम, सबसे पुरानी दोनों ही पता होना चाहिए। सबसे पुरानी तो हमें पता है कौन सी है, अरावली, ठीक है। In all all over the world सबसे पुरानी है वो। जबकि पटकाई की जो श्रेणियाँ हैं इन सब में अगर हम देखें तो सबसे नवीनतम है, ठीक है। अजंता की जो है कहाँ है, महाराष्ट्र में है, याद रखिएगा, एक ही राज्य में है ये। पटकाई श्रेणी हिमालय श्रेणी में स्थित है, जिसका निर्माण टर्शरी युग में हुआ है। शेष सभी दक्षिण और मध्य भारत में स्थित हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पटकाई पहाड़ियों से संलग्न नहीं है? तो देखिए नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम तीनों ही हैं, जबकि त्रिपुरा नहीं है। तो बी जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। और पटकाई पहाड़ियाँ असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम एवं नागालैंड से संलग्न हैं और जो है मीजो पहाड़ियाँ किससे हैं, त्रिपुरा से हैं। पीर पंजाल श्रेणी कहाँ पाई जाती है? तो पीर पंजाल श्रेणी जम्मू एंड कश्मीर में पाई जाती है, ठीक है। और यह हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर राज्यों में दक्षिण पूर्व से उत्तर पूर्व से उत्तर पश्चिम तक जाती है, ठीक है। बेसिकली सबसे ज़्यादा एक्सटेंशन कहाँ है इसका, जम्मू एंड कश्मीर में है। किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है? काफ़ी पूछा जाता है ये क्वेश्चन। तो कश्मीर वैली जो है वो बृहत हिमालय और पीर पंजाल यानी कि ग्रेट हिमालय और जो पीर पंजाल रेंज है इसके बीच में सिचुएटेड है। भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित कश्मीर घाटी उत्तर पूर्व में बृहत हिमालय और दक्षिण पश्चिम में पीर पंजाल श्रेणी के बीच स्थित है। ओके, नेक्स्ट देख लेंगे, भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिलाने का अधिकार किसे है? तो ये जो पावर है ये दी गई है संसद यानी कि पार्लियामेंट को। अनुच्छेद दो के अनुसार वह नए राज्यों का भारतीय संघ में प्रवेश कर सकती है। कौन? हमारी संसद, ठीक है।
यदि भारतीय संघ में एक नए राज्य का सृजन किया जाना है तो संविधान की किस अनुसूची का संबंध जो है संशोधन करना आवश्यक होगा? तो प्रथम अनुसूची, ठीक है, कौन सी होगी? प्रथम अनुसूची होगी, क्योंकि उसमें क्या है, प्रथम अनुसूची में राज्य एवं उनके क्षेत्रों का विवरण। लोकसभा में केंद्र शासित प्रदेशों के लिए कितनी सीटें जो हैं आरक्षित हैं? तो सही आंसर है इसका ट्वेंटी, ठीक है, कितनी है? ट्वेंटी। तो देखिए संविधान के अनुच्छेद 81 में, ठीक है, थर्टी, थर्टी फर्स्ट जो संशोधन हुआ है उसमें 1973 में गोवा तथा दमन एंड दीव के पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ सतासी द्वारा संशोधित, तो इसके अनुसार लोकसभा के लिए अधिकतम जो थी संख्या वो कितनी थी? 530, और सदस्य राज्यों के निर्वाचित क्षेत्रों से अधिकतम 20 सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से निर्वाचित हो सकते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर की मृत्यु कब हुई? 1941 में हुई है गाइस, ठीक है। इसके अलावा इनसे मेजरली याद क्या रखना है तो नोबेल पुरस्कार ये विजेता हैं 1913 में जो है पहले भारतीय हैं, पहले एशिया के पर्सन हैं जिनको लिटरेचर में इनकी जो रचना है गीतांजलि उसके लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। गुरुदेव के नाम से भी इन्हें जाना जाता है और हमारा जो राष्ट्रगान है वो इन्हीं के द्वारा रचित है। रविंद्रनाथ टैगोर को महान प्रहरी कहा जाता है, ठीक है। महान प्रहरी जो है कहा जाता है, किसने कहा था? तो ये कहा गया था महात्मा गांधी के द्वारा। किसके द्वारा? महात्मा गांधी के द्वारा। और रविंद्रनाथ टैगोर जी ने गांधी जी को क्या उपाधि दी थी? तो महात्मा की दी थी। जबकि राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी थी? सुभाष चंद्र बोस ने दी थी। विश्व भारती संस्था जो संस्था है इसकी स्थापना किसने की थी? तो ये भी रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा की गई थी, ठीक है। उच्च शिक्षा के लिए विश्व भारती नामक संस्था की स्थापना की थी। ओके सो गाइज़ ये जो थी हमारी आज की वीडियो थी एंड I hope video आपको पसंद आई हो। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। पीडीएफ्स के लिए एंड अदर स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। Okay guys, thank you.